हाय दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं वाल्मीकि स्वागत करता हूं आपका अपने वाल्मीकि यूट्यूब चैनल में। और इस वीडियो में हम internet speed के बारे में बात करने वाले हैं। आप सभी को पता होगा कि लॉकडाउन के दौरान बहुत सारे ऐसे काम हो गए हैं जो कि वर्क फ्रॉम हो गए हैं और बहुत सारे लोग internet का ज़्यादा यूज़ करने लगे हैं क्योंकि उनके पास कोई काम धाम नहीं, घर पर बैठे बैठे क्या करें, mobile का internet ही चूसते हैं। इसमें बात यह है कि जो network का tower है, अलग अलग सिम का अलग अलग tower होता है, तो उस पर ज़्यादा लोड पड़ रहा था। अब इसकी वजह से आपने भी देखा होगा कि बीच में जितने भी ओ टी टी प्लेटफॉर्म है, जैसे कि यूट्यूब हो गया, अमेजॉन प्राइम वीडियो हो गया, जी फाइव हो गया, हॉटस्टार हो गया, मतलब कि जो जो वेबसाइट ऐसी हैं कि जो कि internet के थ्रू आपको वीडियो और कंटेंट आपको प्रोवाइड करते हैं, वो सब जितने भी प्लेटफॉर्म हैं उन लोगों ने अपने जो वीडियो क्वालिटी होता है उसको एच डी के ऊपर सेट कर दिया था। मतलब कि आप एच डी के ऊपर क्वालिटी में नहीं जा सकते हैं। क्यों? क्योंकि जो tower के ऊपर लोड पड़ रहा था उसको कम करने के लिए। तो अब इसमें बात यह हो गया है कि जितने भी सिम हैं, जितने भी लोग हैं, उन लोग को क्या हो रहा है कि ज़्यादा internet यूज हो रहा है। अब ज़्यादा internet यूज होने के कारण उन लोग को जो internet का स्पीड मिल रहा है वो बहुत ही स्लो मिल रहा है। तो मैं आपको इस वीडियो में चार ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगा जिसकी मदद से आप अपने जो internet speed है उसको रॉकेट की तरह उड़ा सकते हैं। तो आप प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। तो आइए इस वीडियो को देखते हैं। इसमें पहला टिप्स है चेक network क्वालिटी। अब आप जिस एरिया में रहते हैं, ऐसा हो सकता है कि आपके एरिया के अंदर जो जिस कंपनी का सिम आप यूज करते हैं वो कंपनी के tower वहाँ पे कम हो, तो इसके लिए आपको अपने network क्वालिटी को जांचना होगा। और आपके mobile के अंदर internet speed स्लो आ रहा है, इसका कारण दो हो सकता है, या फिर आपने गलत सिम चूज़ कर लिया है, मतलब कि जो सिम आपने लिया है उसका tower आपके एरिया में बहुत कम है, या फिर ऐसा हो सकता है कि आपका जो mobile है वो tower को अच्छी तरह से कैच नहीं कर पा रहा है। मतलब कि आपने सिम तो अच्छा ले लिया है, उसका जो tower है आपके एरिया में बराबर से रहता है, लेकिन आपका mobile उसके tower को कैच नहीं कर पाता है। तो इसके अंदर आपको अपने mobile के अंदर network क्वालिटी को चेक करने के लिए आप सिंपली अपने सेटिंग में चले जाइए। सेटिंग में जाने के बाद अपने अबाउट सेक्शन में चले जाइए। अबाउट सेक्शन में जाने के बाद आप वहां से network में जाएंगे तो वहां के आप तो वहां पे आपको डी बी एम वैल्यू मिलेगा। उस डी बी एम वैल्यू की मदद से आप जान पाएंगे कि आपके एरिया में जो कि आपने जो सिम लिया है उसका network कैसा आ रहा है। आप उस डी बी एम वैल्यू की मदद से जान सकते हैं। अब आप सोचेंगे कि डी बी एम वैल्यू क्या है। अब डी बी एम वैल्यू तो मैं आपको डिटेल में नहीं बताऊंगा, क्योंकि डी बी एम वैल्यू अगर मैंने आपको डिटेल में बताया तो आप कंफ्यूज हो सकते हैं। तो इसलिए मैं आपको मोटा मोटा ऊपर से बता देता हूं कि डी बी एम वैल्यू का मतलब क्या होता है। आप अपने mobile के सेटिंग में जाने के बाद सेटिंग में जाने के बाद अबाउट सेक्शन में, और अबाउट सेक्शन में जाने के बाद network में जाएंगे तो आपको वहाँ पे डी बी एम वैल्यू मिलेगी, जो सिग्नल स्ट्रेंथ वैल्यू होता है वो आपको मिलेगा। अगर वहाँ पे जो डी बी एम वैल्यू है, जब आपको डी बी एम वैल्यू पचास से अगर उन्यासी के बीच में हो तो इसका मतलब कि आपके एरिया में जो network है वो ग्रेट है।
उस समय आपके mobile के अंदर चार से पाँच जो सिग्नल के बार्स होते हैं वो आपको दिखेंगे। लेकिन अगर ये minus eighty two minus eighty nine हो तो इसका मतलब होता है कि आपका एरिया में जो सिग्नल है वो गुड है, मतलब कि इसके अंदर आपको तीन से चार बार्स मिल जाएंगे। लेकिन अगर ये माइनस नाइन्टी से माइनस नाइन्टी नाइन के बीच में हो तब इसका मतलब कि आपके एरिया में जो सिग्नल है वो एवरेज है, मतलब कि एवरेज अवस्था में है। और उस समय आपके जो उस समय आपके mobile के अंदर दो से तीन बार जितने हैं आपको वहाँ पे दिखेंगे। और ये वैल्यू अगर और बढ़कर माइनस वन हंड्रेड से माइनस वन हंड्रेड नाइन हो तब इसका मतलब कि आपके एरिया में जो network का सिग्नल आ रहा है वो बहुत ही पुअर है और उस समय आपको एक से दो बार्स आपके mobile के अंदर network में दिखेंगे। और यही अगर और बढ़ के माइनस एक सौ दस से माइनस एक सौ बीस के बीच में हो तब इसका मतलब कि आपके जो network बहुत ही पुअर है और ऐसा हो सकता है कि उस समय आपके mobile के अंदर कोई भी बार्स ना दिखे या फिर एक बार दिखेगा। तो आप इस डी बी एम वैल्यू की मदद से जान सकते हैं कि आपके एरिया में जो आपने सिम लिया है उसका network कैसा आ रहा है। अब आप सोचेंगे कि मैंने network क्वालिटी तो मैंने चेक कर लिया, अब मैं इसके आगे क्या करूं। तो अब यहाँ पे आता है टिप नंबर दो। आप अपने mobile के लिए या और आपके एरिया के लिए एक को ऐसा सिम चुनिए जिसकी ऐसा सिम ऑपरेटर चुनिए जिसका network और क्वालिटी भी आपके एरिया में बहुत बढ़िया हो। अब आप सोचेंगे ये कैसे होगा। जब आपने D B M value find किया तो आपको पता चला होगा कि आपके एरिया के अंदर जो आपका सिग्नल स्ट्रेंथ है वो कैसा है आपके सिम ऑपरेटर का। अगर वो पुअर है कि एवरेज है कि ग्रेट है, ऐसा आप पता करेंगे। अगर वो ग्रेट है तब तो कोई बात नहीं, अगर वो गुड वाले सेक्शन में भी है तो भी आपको कोई ज़्यादा उतना टेंशन लेने की बात नहीं है। लेकिन अगर ये पुअर या फिर वेरी पुअर पे गया है तब आप वहाँ पे क्या कर सकते हैं, आपके गली में दो तीन mobile एंड्रॉयड mobile वाले तो होंगे ही और उनके पास सिम भी होगा। आप दो तीन mobile लेके बैठिए और आप वहाँ पे देखिए, सबका network क्वालिटी चेक कीजिए कि किसके अंदर ग्रेट या फिर गुड सिग्नल स्ट्रेंथ मिल रहा है। जो इस भी कंपनी का network क्वालिटी अच्छा हो आप उसके अंदर सिंपली अपने mobile को, अपना जो सिम है उसको पोर्ट कर दीजिए, बदल दीजिए। उससे क्या होगा कि आपके एरिया में, आपके एरिया के हिसाब से जो भी network, जो भी सिम ऑपरेटर आपके एरिया में बढ़िया काम कर रहा होगा उसका सिम आप ले लीजिए और आप वहाँ से फास्ट internet स्पीड का यूज कर सकते हैं। अब जैसे कि ओपन सिग्नल हो गया, फिर ऐसे बहुत सारे जो वेबसाइट्स हैं जो कि आपको बताते हैं कि कौन सा सिम india में बेस्ट है। तो मैं एक बात बता दूं कि ये जितने भी वेबसाइट्स हैं ये ऑल ओवर india देखते हैं और ऐसा हो सकता है कि आपके एरिया के अंदर जो कि ऑल ओवर india बेस्ड में हो उसका network आपके एरिया में नहीं आता हो। जैसे मान लीजिए कि Airtel, अभी जो ओपन सिग्नल है उसकी माने तो Airtel मतलब कि भारत में सबसे बढ़िया network और ऑपरेटर है। तो अब मेरे एरिया में जो Airtel होता है उसका tower बहुत ही ख़राब आता है, तो ऐसा तो आप यहाँ से देख सकते हैं कि ऑल ओवर india और आपके एरिया में बात फ़र्क पड़ जाती है। आपको अपने एरिया में रह के सिम को चलाना है तो आप अपने एरिया के हिसाब से सिम ऑपरेटर सेलेक्ट कीजिए और अपने mobile को पोर्ट कर लीजिए, इससे आपकी internet स्पीड बढ़ जाएगी। इसमें जो तीसरा टिप है वो है यूज wifi कॉलिंग। अब आप सोचेंगे कि wifi कॉलिंग क्या है। wifi कॉलिंग की मदद से आप अपने mobile में wifi की मदद से भी कॉलिंग कर सकते हैं। ये फीचर्स अभी फ़िलहाल Airtel और JIO ने ही india में प्रोवाइड किया है, लेकिन आगे चलकर और भी दूसरे ऑपरेटर हैं वो भी wifi कॉलिंग को जल्दी लेके आएंगे। wifi कॉलिंग को यूज करने के लिए आपको सिंपली अपने mobile के अंदर wifi को ऐसे कनेक्ट होना चाहिए और आपके mobile के अंदर wifi कॉलिंग सपोर्ट भी होना चाहिए। इसको आप सिंपली अपने mobile के अंदर सेटिंग में जाने के बाद कनेक्शन में जाके आप वहां से चेक कर सकते हैं, या फिर आप अपने Airtel के जो वेबसाइट होता है वहां पे आप जाके अपने mobile के देख सकते हैं कि आपके mobile के अंदर ये सेटिंग सपोर्ट करता है कि नहीं। जब आप अपने सेटिंग के अंदर जाने के बाद wifi कॉलिंग को ऑन कर देंगे, उसके बाद जब भी आपके mobile के अंदर network का प्रॉब्लम होगा उस समय आपका mobile wifi को ही अपने एक network के जैसा यूज करेगा और उसी की मदद से आप अपने mobile से किसी के साथ भी बहुत ही बढ़िया बात कर पाएंगे। अगर आपको ये टिप्स एंड ट्रिक्स पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। इसके अंदर जो चौथा है और सबसे आखिरी है, check network and network tower in your area. जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना कि आप अपने एरिया के अंदर जितने भी network और network के tower हैं उसको भी चेक कर सकते हैं। आपके जो एरिया है उसमें network क्वालिटी कैसा है आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। ऐसा करने के लिए अपने एरिया में network और network tower का पता लगाने के लिए आप सिंपली जिस भी ऑपरेटर का सिम यूज कर, करते हैं उसके वेबसाइट या फिर ऐप पे जाने के बाद आप वहां से उसको पता कर सकते हैं। तो दोस्तों ये चार टिप्स ऐसे हैं, अगर आपने इसको बढ़िया तरह से अपने mobile के ऊपर अपने डिवाइस के अंदर अप्लाई किया तो तो आप देखेंगे कि आपके एरिया में जो आपके डिवाइस की तरफ से लो सिग्नल, वीक सिग्नल या फिर कभी कभी डेटा का प्रॉब्लम या फिर internet स्पीड कम आती थी वो पूरी तरह ही सॉल्व हो जाएगा और आप एक बहुत ही बढ़िया और फास्ट internet स्पीड को यूज कर पाएंगे। अगर आपके एरिया में ये सब network का प्रॉब्लम हो रहा होगा, internet स्पीड कम आती है, तो आप इन चार टिप्स का यूज कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और कोई भी सवाल या फिर सुझाव हो तो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मैं रोजाना आप लोग के लिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आते रहता हूँ। Thanks for watching.